Welcome to our YouTube channel Anokha Post. हज यात्रा 2019 पर जाने के लिए 17 नवंबर के पहले अपना मशीन रीडेबल पासपोर्ट ज़रूर बनवा लें। हज यात्रा के लिए आवेदन फॉर्म जमा करने की आखिरी तारीख 17 नवंबर है। पासपोर्ट इसके पहले का बना होना चाहिए। इसके साथ ही हस्तलिखित पासपोर्ट मान्य नहीं होंगे। लोगों को पासपोर्ट बनवाने में दिक्कत ना आए, इसलिए विदेश मंत्रालय ने सर्कुलर जारी कर दिया है कि हज यात्रियों के पासपोर्ट प्राथमिकता के आधार पर बनाए जाएंगे। रिजर्व कैटेगरी के हज यात्रियों को आवेदन के साथ पासपोर्ट जमा करना होगा। लॉटरी सिस्टम से जिनके नाम आएंगे वे इक्यासी हज़ार की पहली किस्त के साथ पासपोर्ट जमा करेंगे। तंजीम खादिमुल हुज्जाज के राष्ट्रीय अध्यक्ष हाजी नईमुद्दीन सिद्दीकी ने बताया है कि जिन लोगों को पासपोर्ट में बनवाने में दिक्कत आए या अधिकारी या कर्मचारी लापरवाही करें तो वे हज हेल्पलाइन के सेंटर आकर विदेश मंत्रालय का सर्कुलर ले लें। यह सर्कुलर दिखाते ही हज यात्रियों का पासपोर्ट हाथों हाथ बन जाएगा। उन्होंने बताया कि राज्य हज समिति के सर्कुलर में स्पष्ट कर दिया गया है कि रिपीटर दोबारा हज करने वाले सिर्फ बिना महरम महिला और सत्तर से अधिक वर्ष के सहयोगी के रूप में मान्य होंगे। बिना महरम यानी महिला या सत्तर साल से अधिक आयु के यात्री अगर किसी कारण अपना हज आवेदन निरस्त करते हैं तो उनके सहयोगी का आवेदन भी स्वतः निरस्त हो जाएगा। सत्तर वर्ष से अधिक आयु का व्यक्ति बिना सहयोगी के आवेदन नहीं कर सकेगा। दो साल से अधिक आयु के बच्चे के लिए किसी एक बड़े के बराबर ही जब पैसा जमा करना होगा। आवेदन ऑनलाइन भी भरे जाएंगे। इनका प्रिंटआउट निकालकर दूसरे अभिलेख लगाकर हज समिति को सत्यापन के लिए हाथों हाथ या डाक से भेजे जाएंगे।
दोस्तों, हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको ऐसे ही अपडेट मिलते रहें।